हेलो स्टूडेंट्स मेरे यूट्यूब चैनल ते एक परफेर्ट रड़ा स्वागत है तो आज असी एक बड़ा इंट्रेस्टिंग इंपॉर्टन टॉपिक लेके आए हां तुसी मेरे पिछली वीडियो देवीच लाइट बारे पड़ चुके हो तो अज आपान लाइट दे होते कुछ mcqs नो डिस्कस करांगे यह लाइट दे होते पार्ट वन है mcqs दा इस तो बद आपा एक पार्ट दे वीच होर mcqs नो डिस्कस करांगे तो यह mcqs तो अनूं कई मैने दे वीच बड़े बेनेफिट होणगे चाहिए हो NTS दा पेपर है चाहिए हो कुई कॉम स्कराइब करना है कि 10 वी चोट तो अड़ा कि ना स्कूर आया है और तुसी कॉमेंट सेक्शन देविच 10 सकण देविच 10 स्कूर किना आया है तो अब शुरू कर दे आपा तो फीस्ट कोस्ट्ट हम शुरू करने जा रहे है या राइँ है लाइट धे होते वैए फ्स्ट्क् त्यान रखना है कि तो उन्हों चारों ओप्षिन ही को वर गया लगन गिया तो तो उन्हों बड़े त्यान देनाल इस तीस दा आंसर देना है कि इस दा आंसर की होएगा उन्हों कोश्चन पुछे उन्हें कि केडा दरपन है विच मीरर केडा मिरर है जो हमेशा इरेक्ट और भी बनाओधा है सोदॉस के नालख वर्ड पाता डिमानी अज्च मतला चोटा सो आपले प्लेन होran नहीं रखना है तैंसली बनावतल पलेन तनी आएगा, अपने को लेस्ता अंसा जो से तक कंकेव मिरर दिगाल है कंकेव मिररो देड़ा है ओहो इरेक्टिव बनाऊ दाओ वर्चूल भी बनाऊ दाओ भी अबासी बनाऊ दाओ सिद्धी भी बनाऊ दाओ पर diminished सिद्धी नहीं मनों दाओ तो इस दा आंसर कियाएगा आंसर विल भी Convex यहनकी उत्तल दरपन है ओह किस तरह नहीं में बनाएगा ओहों इमेज बनाएगा Erect or diminished सिद्धी और छोटी तो इस दा आंसर कियाएगा Convex C is the right answer अगले question देवाल वाद दे हां अपना अगला question है So are you ready for the next question? Yes. So the next question is An object is placed 1.5 meter from a plane mirror एक वस्तुनों एक समतल दरपनतों 1.5 meter भी दूरी ते रख्या गया है How far the image from the object 1.5 meter दूर बस्तु पहला ही है और 1.5 meter दूर प्रतिविम बनेगा तो टोटल डिस्टन्स बन जेगी 10 meter तो एथे आम तो रहते एक confusion हो जानदी है कि एंदा 1.5 meter दो इस दा आंसर 1.5 meter दो इस दा आंसर 3 meter चार पांट पांच मीटर और छे मीटर दो कोई बन दे नहीं किसे तरिक्के ना लिए तो ट्यन मीटर और 1.5 meter बीच confusion है अथे अगर लिख्या होंदा कि मिरतों के दूर बनेगा ता फिर रहता आंसर 1.5 meter आगा थी तो इस बड़ा इंट्रस्टिंग कोश्चन सीगा लेट उस मूओं नेक्स्ट कोश्चन आपका आगले कोश्चन वाल बद दें तो नेक्स्ट कोश्चन इस अ रे उफ लाइट इस इंसिदेंट ओने प्लेन मिरर इक प्रकाश दी जडी किरन है वो एक संतल दरपन ते डिग दी है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन इस 50 डिगरी है वो 50 डिगरी है कल्कुलेट दा एंगल बिट्वीन इंसिदेंट रे एंड रिफ्लेक्टिर रे यह वी बड़ा इंट्रस्टिंग कोश्चन है ऑप्शेंस पंजार डिगरी जीरो डिगरी सो डिगरी और एक सो वी डिगरी है आव सोना डाग्राम नों समझेंदेंदे प्र एंगल ऑफ इंसिदेंस थे एंगल रिफ्लेक्शन बराबर हों दिया मतलब एंगल भी किन्न वाएगा पंजार डिगरी कुण आपनों एंड दोना किना दे विचकार एंगर निकालना है तो पंजार और पंजार ना हो गया आपने कोड़े सो तो आंसर वी हंडर्ड डिगरी अगल डिगरी क्योंकि उसने इन रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्शन विचकार अगल पुछा है तो लेक्रिव बन दो नेक्स्ट्स आपने कोड़े वहां जोना कि अगले कोशन वाल मुव करेंगें तो आपने को यह नहीं कोशन के फो पनी इस दे पे सुलेंट और देने प्ले प तो को यह इस द्हूंना मेरे होगा गारीप घझी सभी सभी और इविचा जए उद्हाइगा क्योंकि निर्ट जरा सब्सक्रादा आज़ म्यद्ग बनाएगा विरेल परीजित प्ना जरा देगा बनादेगा मिर्ट अıessen स्रून क्यू मैं यह न एच्ट आप दे ज्ट भ्यान नहीं करें जो रह एगे north a आप प्लाइन मिरर में ती क्न शेयर बहुत इंट्रस्टिंग कोशन है अप में इस खेटा एंगल दी वेल़्ी मेरने पर दी कोशिच करिया तुर अपने कोले एंटरी है एंटरीट रही है और अगर यहां धेटी डिग्री है फिन्ट अगल अगल भी थी तिरव फ्क्राइब क सब्सक्राइब नम्ला है एमें आपने कोले 30 सी आपने कोले 60 सी। इस दा आंसर किन आ होगा इस बनाँ इंटरेस्टिन से आउनलाश मतलग Canadians ऑपने कोले 70 एंटरेस्टिन सी यह पिसल्चीप ऐस दा आपने कोले तो लेट उस्मव नेक्स कोश्चन एक कोश्चन रिपीट हो गहार भीछ कीणी चुके सब्सक्राइब कर सो की आंसर आइगा इस दा आंसर आपने को डेए इस दा बलेन मिदार ऐगगि कोश्टीन है को है इसमात कर दें आप आँव यह देखो यह कोश्च न प्रफोड़ा त्यान देए पिछे कर चुके आप इत्थे अपने कोड़े की आएगा अगर अपने कोड़े आएगा डेफिनेटली कंकेव था नियुक्त चोटी में नहीं मनोंदा प्लेइन मेर वी यूज होएगा व्यूज प्लेइन मिर ट्रैफिक विए अपने यूज नहीं कर दे रहके नू कंट्रोल करने वास्ते लेंज ता है नियुक्त था डेफिनेटली ज्यान डिया होगा कोंवेक्स मिर मेर जो हुंदा है वो हमेशा ही डिमिंश्ट इमिज मना आंच इरेक्ट इमिज मना नहीं सिद्धी बना यह इस दांसर किया हो सब्सक्राइब को अगले कोशन वालवाद दें आपा कि अगले कोश्चन नंबर इस फोकल लेंथ ओफ प्लेन मिरर इस बड़ा इंट्रस्टिंग कोशन है पेपर बड़ी बड़ी पुछे जांद है लें मिर दी फोकल लेंथ किनी हों दी है वन मीटर नहीं जीरो नहीं इन फा प्रतीथ हों गया अनन्त थे इन फाइन थे उत्ते आंसर कियाएगा C इन फाइनाइट मतलब आपनों पोहत अनन्त जूरी ते जाके यहां पुकल होएगा आपने कोश्चन इस बड़ी इंट्रस्टिंग कोश्चन थे आपने कोश्चन लेंगरे इस इन्सिनेंट नोर्मली इन्सिदेंग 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 इन्स इन्टरस्टिंग कोस्टिंग को सम्ट पर के लिए विल भगाल हो गश्रस्टिंग। अ करेगा देगाए कुछुम। so the last question is magnification produced by a plane mirror is the sunary a palm magnification magnification the image किन्नी की बड़ी बान रही है किन्डी बड़ी इमेज बान रही है आपनी so याथे चार ओप्शंद ने प्लस one प्लस one दा मतलब सेम साइज दी बान रही है और इक्ट बान रही है सिर दी बान रही है माइनस बांदता मतलब है इसली आकारी बान रही है पर इंवर्टेट बान रही है जीरो है इमेज बंदी ही नी पर ही और प्लस्त गाप्रण धुटता मतलब आकक।्र अattend gy आककारी हों सबूंड को लेसे प्लेण मिर्रिब तो थ्रै। सिदी बान दी है और उसे Maßnahmen are प्लस वाना उन्सरा कि यहाँ प्लस वाना साइगा सो आई तो बाद अगले पाट तू दे विच इसे नाल डास या बारा हुशन्स लात भूर मिलांगे दौर तो मिलांगे तक तक देली तून्टरों तो स्टे टून्ट तुसी व्यक्षदेर हो इस चैनल नो तो अनों होर भी अग्ये रहे हैं वो लेक्षर्स देखनों मिलने के थैंक यू थैंक यू वेरी मच्च